Hi guys, namaste, welcome and welcome back to Tarot by T J. So no contact situation के ऊपर this is going to be a fresh update, यानी कि हम फीलिंग्स, इमोशंस और एनर्जी चेक करने वाले हैं ऐसे इंसान की, ऐसे पर्सन की जिनके साथ में इस समय पर अभी आप टच में नहीं हैं। ऑलराइट, सो आप लोगों के सामने ही मैं कार्ड्स शफल करूंगी and we will take two options. Okay, so group number one के लिए हमारे पास है wheel of fortune and group number two के लिए हमारे पास में है क्वीन ऑफ पेंटिकल्स। इन दोनों कार्ड्स में से कोई एक कार्ड आपको अपने लिए चूज करना है उस इंसान के बारे में सोचते हुए जिनसे इस समय पर आपकी बातचीत नहीं हो रही है। ओके, टाइम स्टैम्प्स दोनों के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से आप देख सकते हो कितने मिनट और कितने सेकंड पर आपके लिए रीडिंग शुरू हो रही है। Group number one, group number two और रीडिंग की शुरुआत हम करेंगे ग्रुप नंबर वन के साथ में। नमस्ते ग्रुप नंबर वन, जिन्होंने अपने लिए व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड चूज किया है। We will shuffle the deck once again and we will see the general energy of the person जिनके साथ में आप इस समय पर कांटेक्ट में नहीं हो, उस इंसान की जनरल एनर्जी इस समय पर क्या है। ओके, ठीक है, पहला कार्ड हमारे पास में है ten of cups, second card is page of cups, third card is six of pentacles. यहां से पहला कार्ड हमारे पास में है किंग ऑफ वॉन्ड्स का। General energy of this person we have queen of cups. ठीक है, and bottom of the deck हमारे पास में कार्ड है नाइन ऑफ पेंटिकल्स का। तो जो राशियां यहाँ पे मुझे दिखाई दे रही हैं, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस राशि वाले बहुत सारे लोग हो सकते हैं। इसके साथ में Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sagittarius राशि वाले भी काफी सारे लोग हैं। मुझे ऐसा फील हो रहा है कि ग्रुप नंबर वन में पाइसेस और स्कॉर्पियो राशि वाले शायद ज्यादा लोग प्रेजेंट हैं। ओके, यस, लीब्रा राशि भी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। ठीक है, coming to the general energy of this person जिनके साथ में इस समय पर आपकी बातचीत नहीं हो रही है, मुझे ऐसा लग रहा है कि ये अपनी फैमिली के साथ में वक्त बिता रहे हैं या अपने नियर एंड डियर वंस के साथ किसी सिचुएशन में ये मुझे बिजी दिख रहे हैं। इनका फोकस जो है वो इस समय पर इनकी फैमिली की तरफ मुझे ज्यादा दिखाई दे रहा है। मे बी अपने आ, सिबलिंग्स के तरफ, अपने बच्चों के तरफ या अपने पेरेंट्स के तरफ, जो भी इनके फैमिली मेंबर्स हैं। इवन uh, इनके कुछ फ्रेंड्स भी हो सकते हैं, क्लोज फ्रेंड्स जिनके साथ में कुछ फिलहाल ये समय बिता रहे हैं या कुछ सिचुएशन uh, ऐसी चल रही है जिसमें कि ये काफी बिजी दिखाई दे रहे हैं। ओके, दूसरी चीज जो मुझे इनकी जनरल एनर्जी में दिखाई दे रही है, ये इंसान अपने इमोशंस को बैलेंस करते हुए आगे बढ़ने के बारे में सोच रहे हैं या कोई एक्शन लेने के बारे में सोच रहे हैं। Uh, इनके मन में इस समय पर एक ख्याल या एक चीज ये भी आ रही है कि ये नहीं चाहते हैं कि किसी भी तरीके से इनके इमोशंस जो है वो इनके एक्शंस पर कुछ इन्फ्लुएंस डालें, यानी कि इनको ऐसा लग रहा है कि इनके जो इमोशंस है इस समय पर वो काफी ज्यादा बढ़े हुए हैं और उनको बैलेंस करना जो है वो काफी ज्यादा जरूरी है इससे पहले कि ये इमोशनल होकर के इम्पल्सिव कुछ एक्शन ले ले। ओके, सो ये अपने माइंड और इमोशंस को शांत करने की कोशिश कर रहे हैं, मे बी अपने माइंड को किसी चीज से डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश भी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और इनका ध्यान जो है वो रिसेंटली इनकी किसी वर्क रिलेटेड situation या मनी रिलेटेड situation की तरफ भी गया है। Okay, now we will see group number one कि ये जो पर्सन है इनकी current energy, thoughts, feelings, emotions आपके और इनके रिलेशनशिप के टुवर्ड्स कैसे हैं। ओके, फर्स्ट कार्ड हमारे पास में है नाइन ऑफ कप्स। यहाँ पर भी एक फैमिली situation दिखाई दे रही है। Then we have the sun card, the world card, the hangman and we have five of swords. आपके और इनके रिश्ते के बारे में इनकी energy. Bottom of the deck दोबारा से क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड है। ओके, सो because आप लोगों की बातचीत इस समय पर नहीं हो रही है, आप लोग इस समय पर एक दूसरे के साथ में कांटेक्ट में नहीं है, इनको ऐसा लग रहा है कि इस नो कांटेक्ट situation की वजह से ये अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं या उतना अपने इमोशंस नहीं जता पा रहे हैं जितना कि ये पहले किया करते होंगे, या जो इनका नॉर्मल सेल्फ है उससे थोड़ा सा हट करके ये फील कर रहे हैं। इन्हें ऐसा भी लग रहा है कि आप लोगों के कनेक्शन में एक नई शुरुआत होने के पूरे पूरे चांसेस हैं या ये रिश्ता जो है ये अभी भी काफी ग्रो कर सकता है। ऑल राइट, यहाँ पे प्रेगनेंसी रिलेटेड situation भी मुझे दिखाई दे रही है। Maybe somebody around you is pregnant और some female in their life जो आपके कनेक्शन के बारे में जानते हैं, और मे बी आपकी एनर्जी भी हो सकती है। यहाँ पे प्रेगनेंसी की एनर्जी भी मुझे दिखाई दे रही है। और ये स्पिरिट की तरफ से मैसेज ये भी हो सकता है कि ये जो कनेक्शन है आप लोगों का ये अभी भी काफी फर्टाइल है और इस कनेक्शन में अभी भी काफी ज्यादा ग्रोथ हो सकती है। मैं यहाँ पर ये चीज भी देख रही हूँ कि आपके जो ये पर्सन है इनके सबकॉन्शियस माइंड में कहीं ना कहीं इन्होंने आप लोगों के लिए दरवाजे खुले रखे हैं, यानी कि इस कनेक्शन पे इन्होंने कंप्लीटली गिव अप नहीं किया है।
आपके रिश्ते के बारे में या आपके कनेक्शन के पास से जुड़ी कोई ऐसी situation भी यहाँ पे दिखाई दे रही है जिसमें कि किसी ने किसी की बेइज्जती करी है या इंसल्ट करी है। मे बी इन्होंने आपकी इंसल्ट करी है या किसी तरीके से आपने इनकी इंसल्ट करी है। सम situation like that, कुछ ऐसी situation हुई है आप लोगों के कनेक्शन में, कुछ ऐसा इंसिडेंट है जिसके बारे में ये अभी रिसेंटली सोच रहे थे। Okay, now we will see के इनके इमोशंस जो है वो आपके टुवर्ड्स कैसे हैं। फिलहाल जिस दौरान आपकी और इनकी बातचीत नहीं हो रही है, what is this person feeling about you? पहला कार्ड हमारे पास में आया है the moon का। Then we have the Empress. आप लोगों की रीडिंग में काफी सारे मेजर अरकानाज निकल के आ रहे हैं। Next we have Ten of Pentacles. We need two more cards. क्या फील कर रहे हैं ये पर्सन आपके लिए? King of Pentacles and we have Four of Wands. Bottom of the deck हमारे पास में है Ace of Wands. I told you कुछ एक्शन लेने के बारे में सोच रहे हैं आपके टुवर्ड्स। ओके, एंड ये पर्सन जहां पर भी है, मून की एनर्जी हमको ये कंफर्म कर रही है कि ये काफी ज्यादा समय आपके बारे में सोच रहे हैं या आपकी प्रेजेंस को अपनी लाइफ में ये पर्सन काफी ज्यादा मिस कर रहे हैं। I can also see here group number one के यहाँ पे रिकंसिलिएशन की एनर्जी जो है वो काफी ज्यादा स्ट्रांग मुझे दिखाई दे रही है। King of Pentacles and Four of Wands, इनको आपको लेकर के ऐसा फील हो रहा है कि आप जितना लव, अफेक्शन, टाइम और एफर्ट इनके इनकी तरफ से डिजर्व करते हो उतना ये आपको नहीं ऑफर कर पा रहे हैं, या आप लोग जब कनेक्शन में थे तब भी ये आपको उस लेवल पर एफर्ट अपना जो है इस कनेक्शन में नहीं डाल पाए हैं। Okay, yes, this person is also feeling, इनको ऐसा भी लग रहा है आ, कि इस समय पर आप जिस तरीके से सोच रहे हो इस रिश्ते के बारे में और जिस तरीके से ये सोच रहे हैं इस कनेक्शन के बारे में या आप लोगों के रिश्ते के फ्यूचर के बारे में, उसमें कहीं ना कहीं कुछ बहुत डिफरेंसेस आ गए हैं। आप लोगों के वे ऑफ थिंकिंग एक दूसरे के साथ में इस समय पर एकदम मैच नहीं कर पा रही। मे बी आप कुछ और सोच रहे हो and this person is thinking about something else, they are thinking about something else. ये किसी और situation के बारे में सोच रहे हैं या किसी और तरीके से सोच रहे हैं। ओके, ये नेगेटिव एनर्जी नहीं है यहाँ पे, यानी नेगेटिव थॉट्स इनके माइंड में नहीं है। थोड़ा सा गिल्ट जरूर मैं देख रही हूँ इनके मन में ये सोचते हुए कि आप जो डिजर्व करते थे या आप जो कुछ डिजर्व करते हो वो आपको ये ऑफर नहीं कर पाए हैं, और मे बी आप इनसे और ज्यादा love, care, affection, time deserve करते हो। एंड मे बी उस चीज की प्लानिंग इनके माइंड में चल रही है, how to come back to you, कैसे ये आपके साथ में रिकंसाइल करें। आप लोगों ने बेसिकली uh, आप लोगों का ग्रुप नंबर वन जो कार्ड भी निकल के आया था सबसे पहले, अपने आप ही ये पॉप आउट हुआ था कार्ड आपका, this is Wheel of Fortune. I feel कि यूनिवर्स जो है वो आपको और आपके इस कनेक्शन को सपोर्ट कर रहा है। चीजें बहुत जल्दी पहले की तरह हो सकती हैं आप लोगों के रिश्ते में। यहाँ पर भी मैं एक कंटिन्यूएशन होते हुए देख रही हूँ, यानी कि आप लोगों की जर्नी में अभी दी एंड नहीं आया है। अगर अभी तक की एनर्जीज आप लोगों के साथ में मैच कर रही हैं, ये दी एंड नहीं है। यहाँ से एक और नई साइकिल आप लोगों के कनेक्शन में शुरू होने वाली है। कुछ बदलाव हो सकता है कि आप लोगों के रिश्ते में आए, बट ये पॉजिटिव चेंजेस ही होने वाले हैं। इंडिविजुअली भी इनसे आपको फायदा होने वाला है और आप लोगों का कनेक्शन भी जो है वो ग्रो करेगा। ओके, सो वापस आने के भी, इस पर्सन के आपकी लाइफ में वापस आने के भी काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग चांसेस हैं, because इनके इमोशंस आपके लिए डेड नहीं हुए हैं। आपसे अलग होने पर भी, आपके साथ में डिस्टेंस में जाने पर भी ये पर्सन जो है काफी ज्यादा आपके साथ में मुझे कनेक्टेड दिखाई दे रहे हैं। Yes, group number one guys, this is the reading for you. I really hope कि इस रीडिंग के जरिए आप लोगों को कुछ क्लैरिटी मिली हो एंड डिवाइन की तरफ से जो भी मैसेजेस थे इस इंसान से जुड़े, इस रिश्ते से जुड़े, वो मैं आप तक कन्वे कर पाई हूँ। अगर आपको ऐसा लगता है कि इस रीडिंग के जरिए मैं आपकी कुछ हेल्प कर पाई हूँ तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर दीजिएगा एंड अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लीजिए टैरो बाय टीजे। ऑल्सो अगर आप अपने मन से कोई टॉपिक सजेस्ट करना चाहते हैं तो उसको कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट टाइम। टिल then नमस्ते एंड टेक केयर। नमस्ते ग्रुप नंबर टू, जिन्होंने अपने लिए क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड चूज किया है, this is the reading for you. So guys, सबसे पहले हम कार्ड्स शफल करेंगे and we will see the current energy of this person, जिनके साथ में इस समय पर आप लोग टच में नहीं हैं, उनकी करंट एनर्जी क्या है, उनकी लाइफ में इस समय पर क्या चल रहा है, उनके कॉन्शियस सबकॉन्शियस माइंड में क्या चल रहा है। ओके, सो पहला कार्ड हमारे पास में है Six of Swords, then we have the High Priestess, King of Pentacles. We will take two more cards, general energy of this person. Okay, so हमारे पास में है वर्ल्ड कार्ड और हमारे पास में निकल के आया है Two of Swords. Bottom of the deck हमारे पास में है सेवन ऑफ कप्स। ओके, चलिए, सो, अभी फिलहाल जो चीज़ मुझे क्लियरली दिखाई दे रही है ग्रुप नंबर टू, ये पर्सन मुझे थोड़े से सीक्रेटिव नजर आ रहे हैं। इनकी लाइफ में बहुत कुछ चल रहा है, बहुत सारे इवेंट्स हो रहे हैं, बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स भी हैं, किसी चीज़ से ये मूव ऑन करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। बट um, अपनी लाइफ में, इनकी लाइफ में जो कुछ भी इस समय पर चल रहा है उसको ये किसी के भी साथ में शेयर नहीं कर रहे हैं। अपने काम में, स्टडीज़ में, प्रोफेशनल लाइफ में जो कुछ भी ये पर्सन करते हैं उसमें भी ये काफ़ी ज़्यादा बिजी दिखाई दे रहे हैं। इनका जो अभी स्केड्यूल चल रहा है, डेली लाइफ जो है वो मुझे बहुत ज़्यादा बिजी दिखाई दे रही है। So many things are happening in their life, बहुत कुछ इनकी लाइफ में चल रहा है। प्लस जो इनकी ओवरऑल एनर्जी निकल के आई है that is seven of cups. That means this person is a little confuse between the options या प्रायोरिटीज जो इनकी लाइफ में आ गए हैं। अचानक से कोई ऐसी सिचुएशन आई है जिसमें कि इनको किसी एक पर्टिकुलर चीज़ का चुनाव करना है, कुछ इनको चूज करना है। यूनिवर्स ने इनको किसी तरीके के कंफ्यूजन भरे स्टेट में डाल दिया है। ओके, मैं यहाँ पर ये भी देख रही हूँ इन जनरल ये सेंस कर पा रहे हैं या ये ऐसा फील कर रहे हैं कि इनकी लाइफ में कुछ पुरानी चीज़ें हैं जो लौट करके वापस आ रही हैं, पुराने लोग हैं या कुछ पुरानी सिचुएशंस हैं, कुछ पास्ट की एनर्जी जो है वो वापस से इनके माइंड में आ रही है बार बार या इनकी लाइफ में लौट करके आ रही है। थिंग्स are continuously repeating, चीज़ें इनकी लाइफ में रिपीट होती जा रही हैं, या ये कोई एक बहुत बड़ा स्पेसिफिक कार्मिक लेसन है जो कि इनकी सोल को मिलना है यूनिवर्स की तरफ से, बट उस चीज़ को ये समझ नहीं पा रहे हैं इस समय पर। ओके, और this is something जो बार बार इनकी लाइफ में हो रहा है। यूनिवर्स इनको कुछ सिखाने की, कुछ बताने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये जानते हुए भी उस लेसन को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं और इनकी सोल जो है उसका एवोल्यूशन वो स्लो हो गया है। Okay, I can also see here कि ये पर्सन जो है इस समय पर कहीं ट्रैवल करने के बारे में सोच रहे हैं, मे बी कहीं जाने के बारे में सोच रहे हैं। ये काम से जुड़ी कोई सिचुएशन इनकी हो सकती है या ये फैमिली से जुड़ी सिचुएशन भी हो सकती है। कुछ लोगों के लिए यहाँ पर third party का इंडिकेशन भी है, ज्यादा लोगों के लिए नहीं है। Maybe ten percent, five to ten percent लोग जो ये ग्रुप नंबर टू की वीडियो देखने वाले हैं उनके लिए मैं देख रही हूँ। third party का इंडिकेशन जो है वो आप लोगों के लिए मुझे दिखाई दे रहा है। Also with the two of swords we can see कि ये पर्सन जो है किसी चीज को लेकर के या किन्हीं दो ऑप्शंस में कंफ्यूज हैं। ऑप्शंस ऑप्शंस बहुत सारे आ रहे हैं इनके सामने और कंफ्यूजन की स्टेट में मुझे ये दिखाई दे रहे हैं। हर चीज को ये नाप तोल के डिसाइड कर रहे हैं या बहुत ज्यादा एनालिटिकल होकर के चल रहे हैं इस समय पर। अपने इंट्यूशन का भी इस्तेमाल कर रहे हैं। We have the high priestess right in the centre. So ये अपने पास्ट एक्सपीरियंस का इस्तेमाल करके आगे बढ़ना चाह रहे हैं या अपनी इंट्यूटिव पावर्स का इस्तेमाल करके उनको यूज करके अपनी लाइफ को कुछ you know सही करने की या कुछ चीजें बेटर करने की कोशिश कर रहे हैं। ओके, Fine, let's see group number two के आप लोगों के रिलेशनशिप को लेकर के इनकी जो करंट एनर्जी है वो क्या है, यानी कि रिसेंटली जब भी इस इंसान ने आपके और इनके रिश्ते के बारे में सोचा है तो किस तरीके के थॉट्स, फीलिंग्स और इमोशंस इनके मन में आए हैं। ओके, पहला कार्ड हमारे पास यहाँ पर है एट ऑफ कप्स का एंड यहाँ पर भी जो है सिक्स ऑफ सॉर्ड्स हमारे पास में था। Trying to move on, emotionally disconnect करने की एनर्जी आ रही है सबसे पहले तो। Then we have five of swords, next we have five of cups, <clears throat> we need two more cards, Ace of Pentacles and we have four of swords. कहीं तो ये पर्सन स्टक है, ओके, इमोशनली मेंटली कहीं ये स्टक दिखाई दे रहे हैं, गिल्ट से ओवरकम नहीं कर पा रहे हैं और उस गिल्ट को बहुत ज्यादा अपने अंदर कैरी कर रहे हैं। आपके और इनके रिश्ते को लेकर के इनको ऐसा फील हो रहा है कि कुछ बहुत अच्छा मौका इनके हाथ से निकल गया, ये एक बहुत अच्छा कनेक्शन जो था वो इनके हाथ से निकल गया है। This was something very very pure and something very close to their heart. ये कनेक्शन जो था इनके लिए एक बहुत ही ज़्यादा क्लोज कनेक्शन था जिसको इन्होंने खो दिया है, मे बी अपनी किसी फुलिशनेस uh, की वजह से, अपनी किसी गलती की वजह से। And now they feel very very guilty about it. उन्होंने जो कुछ भी किया है, मे बी इनका कुछ बहुत नेगेटिव कर्मा रहा है आपके टुवर्ड्स, उसको लेकर के ये इंसान जो है इस रिश्ते में जो कुछ हो गया है उसको लेकर के बहुत ज़्यादा गिल्टी फील करते हैं। और मैं यहाँ पर ये भी देख रही हूँ कि जब भी ये पर्सन आपके और इनके कनेक्शन के बारे में सोचते हैं ये बिल्कुल रेस्टलेस हो जाते हैं। ओके, बहुत ज़्यादा एंक्शियस और डिप्रेशन सॉर्ट ऑफ फीलिंग्स ये आ, इनके मन में आती हैं, ऐसा फील करते हैं ये। और स्पेशली यहाँ पर मुझे एक ऐसी situation दिखाई दे रही है, जब भी ये रात को सोने के लिए जाते हैं या जब भी ये अकेले होते हैं, इस रिश्ते का जो पास्ट है और इस रिश्ते की जो प्रेजेंट situation है वो इनको बहुत ज़्यादा बॉदर करती है। ओके, इन्हें ऐसा भी लग रहा है कि इनकी कोई करनी है या इनका कोई कर्मा है जो कि लोगों के सामने आ सकता है, और मे बी कुछ ऐसा हुआ है आप लोगों के कनेक्शन में जिसमें आपने बहुत ज़्यादा सफ़र किया है और इनकी वजह से आपने सफ़र किया है एंड लोग जो है वो इस बारे में जानते नहीं, मे बी फैमिली नहीं जानती है, फ्रेंड्स नहीं जानते हैं, और मे बी आपके सेपरेशन के बाद या नो कॉन्टैक्ट में जाने के बाद this person is blaming you maybe. Okay, and इनको फियर है कि इनका जो ये नेगेटिव कर्मा है, इनका जो ये बैड कर्मा है, ये कहीं डिस्क्लोज ना हो जाए, लोगों को कुछ पता ना चल जाए। बॉटम ऑफ the deck हमारे पास में कार्ड आया है दी हायरोफेंट का। यहाँ पे ग्रुप नंबर टू में शायद काफी सारे लोग ऐसे हैं जो कि मैरिड हैं इस पर्सन के साथ में। मे बी आप अपने हस्बैंड या वाइफ के लिए रीडिंग देख रहे हो। I feel group number two में काफी सारे लोग जो है वो मैरिड हैं। Yes yes.
They also know, ये सबकॉन्शियस माइंड जो होता है हमारा, that is always connected to the spiritual realm, okay, and we all are always aware of the things that are happening around us और that might happen in the future, okay. Subconscious mind को कहीं ना कहीं ये चीज पता रहती है, ओके। सो मुझे ऐसा लग रहा है कि इनका सबकॉन्शियस माइंड ये बात जानता है कि आप लोगों का कनेक्शन जो है ये एक बहुत ही लॉन्ग टर्म कनेक्शन है और आप अपनी लाइफ में इस पर्सन के साथ में या ये आपके साथ में काफी लंबे समय तक जुड़े रहने वाले हो। ये situation जो हुई है अभी, कर्मा जो इम्बैलेंस हो गया है, चीजें डिस्टर्ब हो गई हैं, ये ऐसे ही नहीं रहने वाला है। Very soon things will change, okay. With the Ace of Pentacles it is kind of a confirmation here कि situation जो है वो अच्छे के लिए, पॉजिटिव के लिए डेफिनेटली आगे जाकर के चेंज होगी। Now we will see कि स्पेसिफिकली आपको लेकर के इनके मन में किस तरीके की फीलिंग्स हैं। What is their energy, current energy towards you. Group number two, जिस पर्सन के बारे में आप सोच रहे हो इनकी करंट एनर्जी आपके टुवर्ड्स कैसी है। We have Eight of Wands, again number eight. आप लोग में से काफी सारे लोग कार्मिक situation में है इस इंसान के साथ में। स्ट्रेंथ कार्ड भी है, again number eight. Then we have Four of Pentacles and we have Three of Pentacles. Bottom of the deck हमारे पास में फिर से सेवन ऑफ कप्स का कार्ड निकल के आया है। रिपीटिशन है, मे बी आपको लेकर के कुछ इनके सामने ऑप्शंस हैं, ये कंफ्यूज दिखाई दे रहे हैं। इनको आपको चुनना है या अपने फैमिली को चुनना है या अपने ड्रीम्स को चुनना है या अपनी फ्रीडम को चुनना है, अपने काम को चुनना है। मे बी ये इस, इस समय पर ये पर्सन जो है बहुत ज़्यादा कंफ्यूज है और आपके बारे में सोचने पर भी इनके माइंड में जो कंफ्यूजन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। ओके, थोड़ा सा लैक ऑफ क्लैरिटी जो है वो इनके कॉन्शियस माइंड की तरफ से आ रही है। ओके, अनदर थिंग जो इनकी फीलिंग्स है इस समय पर आप लोगों के लिए, ग्रुप नंबर टू, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि एक पल में तो इनका मन करता है कि बहुत जल्दी से ये आपको अप्रोच कर लें और आपके साथ में अभी इसी सेकंड में ये कांटेक्ट में आ जाए, बातचीत शुरू कर दे। But then with the strength card ये पर्सन अपने आप को रोक लेते हैं। And then we have Page of Pentacles, ये अपने you know अपने ऑफर को, जो कुछ भी आपको ये ऑफर करना चाहते हैं, मे बी न्यू कन्वर्सेशन आपके साथ में शुरू करना चाहते हैं या रिश्ता फिर से शुरू करना चाहते हैं, उसको ये एनालाइज करते हैं, ओवर थिंकिंग में बहुत ज्यादा ये चले जाते हैं। ओके, इन्हें फिर ऐसा लगता है कि अभी थोड़ा सा इनको इंतजार करना चाहिए, थोड़ा सा और इन्हें शायद अपने ऊपर और ज्यादा काम करने की जरूरत है, या ये अकेले आपको अप्रोच नहीं कर पाएंगे दोबारा से, किसी और का सपोर्ट इनको लेना पड़ेगा आप तक पहुंचने के लिए। इस तरीके की जो थॉट्स की ट्रेल है वो इनके माइंड में चलनी शुरू हो जाती है।
ओके, सो यहाँ पर पहली चीज तो बहुत स्ट्रांग will है आपके साथ में रिकनेक्ट करने की, confirming with the eight of wands. ये जानते हुए भी कि इस रिश्ते में कई अड़चने हैं, कई प्रॉब्लम्स हैं, बहुत सारे ऑब्स्टिकल्स हैं, बट स्टिल जल्द से जल्द ये आपको अप्रोच करना चाहते हैं, लेकिन ये अपने आप को रोक लेते हैं क्योंकि ये जल्दबाजी में कोई फैसला नहीं लेना चाहते हैं आपके टुवर्ड्स। ये पर्सन रियलाइज कर रहे हैं इस समय पर, इनको ऐसा फील हो रहा है कि ये रिश्ता जो है ये आ, काफी ज्यादा इम्पोर्टेंट है इनके लिए, और जो ये गलतियां पास्ट में कर चुके हैं इन्हें वो मिस्टेक्स जो है वो वापस से रिपीट नहीं करनी है, या जैसा इन्होंने आपको पास्ट में महसूस करवाया है, फील करवाया है, वही सेम इमोशंस में या उसी सेम स्ट्रगल में, इमोशनल स्ट्रगल में ये आपको दोबारा से नहीं डालना चाहते हैं। इसीलिए मे बी ये पर्सन थोड़ा सा समय ले रहे हैं, अपने माइंड में थोड़ी सी और क्लैरिटी लेकर के आना चाहते हैं, मे बी अपने आप को और एक you know बेहतर इंसान बनाना चाहते हैं, उसके बाद में ये आपको अप्रोच करेंगे। ओके, ग्रुप नंबर टू, आप लोगों की जो ये situation है इसमें मुझे रिकंसिलिएशन के काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग चांसेस दिखाई दे रहे हैं। सो, अच्छी एनर्जी है, गुड एनर्जी है, आ, अपने कर्मा को लेकर के रियलाइजेशन भी इनको आ रहा है और सेल्फ बेटरमेंट के ऊपर भी ये ध्यान देने की कोशिश कर रहे हैं। Yes, okay guys, this is the reading for you. I really hope कि इस रीडिंग के जरिए आप लोगों को कुछ क्लैरिटी मिली हो या मैं आप लोगों की कुछ हेल्प कर पाई हूँ। अगर ऐसा हुआ है तो प्लीज सबसे पहले वीडियो को एक लाइक they दीजिएगा, एंड अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लीजिए टैरो बाय टीजे। मैं आप लोगों से मिलूंगी नेक्स्ट टाइम। टिल then नमस्ते एंड टेक केयर।